Hello good morning aspirants. आज के इस वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे syllabus for the written examination of J and K police constable examination 2024 के लिए, ठीक है। एडवर्टीजमेंट आउट हो चुका है, बट सिलेबस जो है बताया गया है कि आपका लेटर जो है वो नोटिफाई किया जाएगा। तो एक्सपेक्टेड सिलेबस आपके लिए लेके आ चुके हैं, एक्सपेक्टेड नहीं है, 95% सिलेबस आपका यही है, बस मार्क्स का वेटेज चेंज होगा, वो मैंने इस वीडियो में नहीं किया है। आपको बता दूं वीडियो देखने से पहले सिलेबस जो है वो स्ट्रिक्टली बेस्ड है jkpolice constable 2022 papers पे एंड jkssb pattern पे। अब twenty two, 2022 के पेपर्स अगर आपने देखे हैं for the post of border battalions and the women battalions, तो वहाँ पे आपको ये सिलेबस देखने को मिला था। हालांकि वहाँ सिर्फ लिखा था GK, math and the reasoning आएगा, बट जो सिलेबस आया था उसी को लेके जो है सारे के सारे क्वेश्चंस को लेके सारे टॉपिक्स कहाँ कहाँ से आए हैं वही मैंने सिलेबस डिज़ाइन किया है। तो आप इस सिलेबस को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा जो कि एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, एंड आप भी एग्ज़ाम की तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं। टेलीग्राम्स के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं एंड Telegram ज़रूर ज्वाइन करिएगा। व्हाट्सएप लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा। सारा का सारा स्टडी मटीरियल रिगार्डिंग एग्जामिनेशन आपको वहाँ मिल जाएगा। बात करें सिलेबस की, तो सिलेबस है first one is the general knowledge with the reference to the J and K U T topic आपका रहने वाला है। Next one is the basic arithmetics. आप इनके अंदर कौन कौन से टॉपिक्स आएंगे वो भी मैं आपको आगे जाके बताऊंगा। Third one is the reasoning verbal and the non verbal reasoning. Fourth one is the computer. Next one is science and the English last में ये आपका रहेगा, ठीक है। यही आपका पूरा का पूरा कांस्टेबल पोस्ट के लिए सिलेबस रहेगा। अगर कोई चेंज jkssb नहीं करता, इसमें कोई टॉपिक और ऐड नहीं होगा, बल्कि एक आधा टॉपिक माइनस भी कर सकता है JKSSB like computer, but as per the previous papers उसमें कंप्यूटर के क्वेश्चंस भी थे एंड साइंस एंड इंग्लिश के क्वेश्चंस भी थे। That's why मैंने इस सिलेबस में ऐड किया है एंड आप अपनी तैयारी स्टार्ट कर दीजिए। चलिए डिस्कस करते हैं ब्रीफ में सिलेबस को कि क्या क्या सिलेबस जो है वो हर एक सेक्शन में आने वाला है। तो फर्स्ट सेक्शन अगर हम बात करते हैं general knowledge with reference to the J and K U T, and इसमें जो है अगर मैं इसको सब इंस्पेक्टर पेपर से कंपैरिजन करता हूँ तो सब इंस्पेक्टर्स में क्या था आपका जे एंड के यू टी का जी के नहीं था, प्लस सिर्फ री ऑर्गेनाइजेशन एक्ट था। बट कांस्टेबल एग्जामिनेशन जो आपने पुराना दिया है 2022 में, उसमें J and K with reference to the J and K U T था। चलिए टॉपिक डिस्कस कर लेते हैं। First one is the current events of the national and the international importance, ठीक है। Next one is the political and the physical divisions of the India that comes under जो आपका जियोग्राफी के अंडर आता है, and physical divisions of the world, यानी कि आपको world geography and the Indian geography दोनों पढ़ना पड़ेगा। Next one is the Indian culture, heritage and the freedom struggle movement, and ये आपको पढ़ना है। हमारा हिस्ट्री में आर्ट एंड कल्चर आएगा and that History and ancient and medieval को आप इग्नोर कर सकते हो, but the freedom struggle movement after the year 1858 से 1947 का ईरा जो है वो आपका सारा पढ़ना पड़ेगा। Next one is the transport and communication, ये आपका इंडियन ज्योग्राफी के अंडर आता है। Demography, census, it features and functions, important rivers and the lakes in India. तो अगर आप मोटे तौर पे बताऊँ ऐसे weather, climate, crops and mean of transport in India, तो यहाँ से आपको मेन मोटे तौर पे बताऊँ तो आपको पॉलिटी पढ़ना है, इंडियन हिस्ट्री पॉलिटी पढ़ना है, इंडियन हिस्ट्री पढ़ना है, freedom struggle movement and last one आपको जो है ज्योग्राफी पूरा का पूरा पढ़ना है, चाहे वो वर्ल्ड का हो एंड इंडियन ज्योग्राफी पढ़ना है। Next one is the environment, ecology and the biodiversity आपको पढ़ना है। जे एन के यू टी की बात करें तो जे एन के यू टी का आपको history, economy, geography, heritage and culture, यानी कि आपको जे एन के यू टी पूरी की पूरी ही यहाँ पर पढ़नी पड़ेगी, चाहे वो हिस्ट्री हो, पॉलिटी हो जे एन के यू टी का, या फिर आपका इकोनॉमी या फिर ज्योग्राफी हो। ज्योग्राफी के अंडर टॉपिक्स की बात करूँ, वेदर हो गया, climate, crops, rivers, lake, national parks, flora, fauna, ये आपको सब पढ़ना है। Art and culture of the J and K का टॉपिक भी इसके अंदर इंक्लूडेड होगा। Next one is the important tourist destinations आपको पढ़नी है एंड uh, जो कि जे एंड के की है वो इंपॉर्टेंट भी है। And last one is the J and K reorganisation act 2019, यानी कि पॉलिटी ऑफ जे एंड के के अंडर आने वाला टॉपिक है। तो ज्योग्राफी की बात करने वाला हूँ, ओवरऑल आपको मैक्सिमम सिलेबस कवर करना पड़ेगा एंड ये मैक्सिमम सिलेबस आप एक दो बुक से कर सकते हैं, चाहे आप तरुण गोयल का बुक पढ़ लो या फिर आप लूसेंट का किताब पढ़ लो। तो ये तो हमारा first topic GK with reference to the J and K U T. ये सारे टॉपिक्स जो हैं वो आपको एग्जामिनेशन में देखने को मिल जाएंगे। अब नेक्स्ट हम बात करेंगे बेसिक अर्थमेटिक की एंड बेसिक अर्थमेटिक में आपके कौन कौन से चैप्टर्स आने वाले हैं वो आप इसको देख लो। First one is the percentage, percentage के टॉपिक्स जो हैं वो आपको रहेंगे, क्वेश्चंस रहेंगे। Next one is average, average के क्वेश्चन यहाँ पर आएंगे। टाइम, वर्क एंड द डिस्टेंस, आपके पास यहाँ से दो चैप्टर्स बनते हैं, एक स्पीड एंड टाइम वाला and next one is time, जो आपका वर्क एंड डिस्टेंस वाला चैप्टर होता है आपका टाइम एंड वर्क वाला, ठीक है। तो यहाँ से दो चैप्टर्स बनते हैं, time, speed and distance and next one is time and the work. तो वो दोनों चैप्टर्स आपको एग्जामिनेशन में आएंगे। रेशियोज एंड द प्रोपोर्शंस आने वाला है, प्रॉब्लम्स ऑफ द एज आएगा, probability and H C F and L C M and the mensurations, ठीक है। तो मेंसुरेशन के क्वेश्चंस भी आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें आपका वॉल्यूम्स एंड एरियाज के क्वेश्चंस आ सकते हैं। एंड ये सारे टॉपिक्स जो मैथमेटिक्स थे इसको छोड़ के आपको मैथ्स के जो है एक्स्ट्रा जो एक जो चैप्टर मैंने इंक्लूड नहीं किया है वो आपका है प्रॉफिट एंड द लॉस, ठीक है। <clears throat> प्रॉफिट एंड द लॉस के क्वेश्चंस आएंगे ज़रूर, ठीक है। तो प्रॉफिट एंड लॉस मैंने इसलिए इंक्लूड नहीं किया बिकॉज वो परसेंटेज के अंदर ही आ जाते हैं क्वेश्चंस, तो इसलिए प्रॉफिट एंड लॉस आप इंक्लूड इसमें कर लीजिएगा। प्रॉफिट एंड लॉस के क्वेश्चंस जो है वो ज़रूर आपको कांस्टेबल <clears throat> एग्जामिनेशन में देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट हम चलते हैं general intelligence and reasoning and reasoning के सेम टॉपिक्स ही रहते हैं हर एक एग्जामिनेशन में। चाहे हम स्टार्ट करते हैं नंबर सीरीज़ से, अल्फ़ाबेट सीरीज़ से, लेटर सीरीज़ से, डिस्टेंस एंड टाइम से, स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन वाले क्वेश्चन से, लॉजिकल रीजनिंग, मेंटल रीजनिंग और आपका और भी बहुत सारे टॉपिक्स जैसे आपके सीटिंग अरेंजमेंट होता है, डायरेक्शन सेंस होती है, वो सारे के सारे टॉपिक्स जो है वो इसमें इंक्लूड अभी होंगे एंड वो भी आपको पढ़ना पड़ेंगे। जैसे आपका डायरेक्शन सेंस हो गया, जो सीटिंग अरेंजमेंट वाले क्वेश्चंस आते हैं सर्कल में फिर लाइन में आते हैं, वो सारे के सारे फिगर क्लासिफिकेशन, प्रॉब्लम सॉल्विंग, वो सारे के सारे क्वेश्चंस जो है वो आपको देखने को मिल जाएंगे general intelligence and the reasoning में। Next one is a computer and computer का जो सिलेबस है हर एक एग्जाम के लिए वो सेम ही रहता है, जिसमें सबसे पहले हम स्टडी करते हैं basic applications of the computer and its components, fundamentals of computer sciences, hardware and the software, input and output devices, knowledge of MS Word, MS Excel, MSSS, concept of computer virus and latest antivirus, and the last is role of IT in the governance, ठीक है। ये सारे टॉपिक्स यानी कि कंप्यूटर आपको जो है जो अरिहंत की किताब आती है वहाँ से आपको पढ़ लेना, आपका कवर हो जाएगा एंड वो इजी भी है। That's why computer के सारे के सारे टॉपिक्स जो है वो आपको सिलेबस में देखने को मिल जाएंगे। Next one is English and English के हम डिस्कस कर लेते हैं। इंग्लिश जो आपकी मिनिमम मार्क्स टेन मार्क्स के तो जो है JKSSB सेट ज़रूर करेगा एंड टेंसेस की बात की गई है, टेंस जो है वो आपको आएंगे। Next one is rearrange of the jumble sentence यानी कि पी क्यू आर एस वाले क्वेश्चंस, नरेशंस के क्वेश्चन आएंगे, direct and indirect speech modals आएंगे, use of the modals can, could, should, would वो आएंगे, articles a and the comprehensions with blank to be filled with phrases, pronouns, homophones and homonyms, ठीक है। क्लॉजेस आपको आएंगे, कंजक्शंस आएंगे, सिनोनिमस एंड एंटोनिम्स आएंगे, pair of words and the useful use in meaningful sentences, items and phrases and the use of preposition. ये कुछ इंग्लिश के बेसिक टॉपिक थे जो कि हर एक एग्जाम में आते हैं एंड आपकी ये इस एग्जाम में भी आपको देखने को मिल जाएंगे। तो इंग्लिश आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं अराउंड टेन मार्क्स का, ठीक है। साइंस के अंडर आपका आएगा metals and the non metals, physical and the chemical properties. Metals and non metals के क्वेश्चन जो है वो आपको आ सकते हैं। Next one is the various source of energy, जो आपकी कन्वेंशनल हो गया, non conventional, renewable sources, non renewable sources, exhaustible, inexhaustible, वो आपको पढ़ना है। Nutrition and its types, respiration, transportation of water, food and minerals in plants, communicable and the non communicable diseases, vitamins, diseases related to vitamin deficiency, ecosystem आपको आएगा food chain and the food webs, and the last one is environment pollution, ozone layer, its depletion and green house effect and the global warming, ठीक है। तो ये सारे टॉपिक्स जो थे मैंने आपको बताया, ये आपके कांस्टेबल एग्जामिनेशन के सिलेबस में रह सकते हैं। 95% आपका सिलेबस यही रहेगा because previous year के पेपर्स के बेस पे सिलेबस एंड मेरे ख्याल से यही सिलेबस रहेगा। वेटेज डिपेंड करता है कि JKSSB 120 मार्क्स का या 100 मार्क्स का पेपर सेट करता है, उस पर डिपेंड रहेगा। क्योंकि मैक्सिमम पोर्शन आपका वास्ट पोर्शन रहेगा। एग्जाम वेटेज की बात करें तो वो हमारा रहेगा GK with reference to the J and K UT. इसमें आपको मैक्सिमम जो है मार्क्स देखने को मिल जाएंगे, तो आप अपने हिसाब से तैयारी कर सकते हैं। इसका पीडीएफ मैं Telegram चैनल पे डाल दूंगा, आप जाके डाउनलोड कर लो और अपनी जो है वो एग्ज़ाम की तैयारी यहाँ से शुरू कर दो। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक कर सकते हैं एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.